तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गेहूँ के आटे का बहुत ज़्यादा टेस्टी एकदम क्रिस्पी नाश्ता। आप इसको गेहूँ के आटे का नाश्ता या पकौड़े कुछ भी बोल सकते हैं, बट खाने में बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। ये बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आएंगे और बहुत ही झटपट से बनने वाली रेसिपी है। तो चलिए इनको बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो उसके लिए हम सबसे पहले बैटर बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है ये एक कप गेहूं का आटा, जो नॉर्मल हम रोटी के लिए यूज करते हैं। साथ ही साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ इसमें दो चम्मच सूजी। सूजी से हमारे पकौड़े हैं बहुत क्रिस्पी बनेंगे। सूजी के बजाय आप इसमें दो चम्मच चावल का आटा भी डाल सकते हैं। साथ ही साथ मैंने यहाँ पर ले ली है दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ी सी हम डालेंगे फ्रेश धनिए की पत्तियाँ, वन फोर चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, वन फोर चम्मच मैंने यहाँ पर लिए हैं जीरा के दाने, वन फोर चम्मच मैंने यहाँ पर ले ली है अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा हाथ पे डालते हुए इस तरह से क्रश करके डालेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आधा चम्मच नमक डालेंगे, वन फोर चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला, इससे अच्छा टेस्ट आ जाएगा। एक चम्मच भर के हम डालेंगे ऑयल। ऑयल डालने से जो हमारे पकौड़े हैं बहुत ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बनते हैं। अब फ्रेंड्स मैं आपको आपको एक सीक्रेट टिप्स बता देती हूँ कि जिससे कि जो हमारे पकौड़े हैं बहुत ज़्यादा ऑयल अब्जॉर्ब नहीं करेंगे और पकौड़ों का टेस्ट ही बढ़ जाएगा। तो मैं यहाँ पर डालूंगी कुछ नींबू की बूंदें। नींबू की बूंदें डालने से पकौड़े बहुत अच्छे बनते हैं और ऑयल भी बहुत कम अब्जॉर्ब करते हैं। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। नींबू डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल लीजिए, वरना आप इनको स्किप भी कर सकते हैं। अब हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और इसका एक स्मूथ बैटर बना के तैयार कर लेंगे। तो एक साथ से पूरा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और बढ़िया से स्मूथ कंसिस्टेंसी का बैटर बना के तैयार कर लेते हैं। तो इसी तरह से थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालना है। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा बिस्क की हेल्प से फेंट लेंगे, जिससे कि इसमें कोई भी लम्स होगा वो अच्छे से फिट जाएगा। तो ये देखिए बिल्कुल इस तरह की कंसिस्टेंसी का हमें बैटर बनाना है। जिस तरह से हम नॉर्मल बेसन के पकौड़े बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही हमें इसका भी बैटर बना के तैयार करना है। तो अभी हम इसको कवर करके साइड से छोड़ देते हैं। अब मैंने यहाँ पर ले लिया है एक बड़े साइज का आलू और एक बड़े साइज की प्याज ले ली है। अब हम क्या करेंगे, आलू और प्याज को हमें गोल गोल पीसेस में कट करना है। तो इस तरह से हम इसको पतला पतला गोल गोल कट कर लेंगे। आप चाहें तो जो पतले पतले पापड़ काटने वाली जो मशीन होती है उससे भी आप इस तरह से आलूओं को कट कर सकते हैं, बट चाकू की हेल्प से भी काफ़ी आसानी से कट हो जाते हैं। तो हमें इनको बिल्कुल पतला पतला इस तरह से बारीक बारीक पतला पतला सा काट लेना है। साथ ही साथ हम काट लेंगे प्याज को भी, इसी तरह से पतले पतले स्लाइसेस इसके भी हम कट कर लेंगे। बिल्कुल गोल गोल हमें इस तरह से बारीक पतले पतले इसके स्लाइसेस भी कट करने हैं। बहुत ही मज़ेदार पकौड़े बनते हैं फ्रेंड्स, आप ज़रूर बना के देखिएगा। तो इस तरह से मैंने आलू और प्याज को कट कर लिया है। आप चाहे तो इस तरह से सिंपल तरीके से भी बना सकते हैं, बट मैं इसको एकदम टेस्टी सा यम्मी एकदम चटपटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले ली है दो चम्मच टमाटो सॉस। और टमाटो सॉस को हम आलू और प्याज में इस तरह से मिक्स कर देते हैं। इससे जो हमारे पकौड़े हैं इनमें चार चांद लग जाएंगे। खासकर बच्चों को तो ये पकौड़े इतने ज़्यादा पसंद आएंगे कि बार बार आपसे यही पकौड़े बनवाएंगे। आप उनके बच्चों के टिफ़िन के लिए भी सुबह सुबह बना के दे सकते हैं उनको।
हाँ बहुत अच्छे लगते हैं, टेस्टी लगते हैं खाने में। ठंडे होने के बाद भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो अच्छे से हम कोटिंग कर देंगे। अगर थोड़ा कम लग रहा है तो थोड़ा सा और डाल देंगे। थोड़ा सा मैंने और डाल दिया है हल्का सा। और बढ़िया सी एक लेयर यानी एक कोटिंग कर देंगे अच्छे से टमाटो सॉस की। ये देखिए कितना बढ़िया से मैंने कोटिंग कर दी है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर बैटर को रखे हुए लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं, देखिए, और ये काफ़ी बढ़िया से सेट भी हो गया है। अब हम अपने पकौड़ों को सेकेंगे। तो हम क्या करेंगे, हम इसमें से एक पीस उठाएंगे इस तरह से और अच्छे से हम इसको डिप कर लेते हैं। इसमें डिप करते हुए डायरेक्ट हम इसको कढ़ाई में डालेंगे। तो मैंने पहले से ही यहाँ पर ऑयल को गर्म करने की रख दिया है। ऑयल को एकदम बढ़िया से गर्म कर लेना है। जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे ही हम इनको धीमे धीमे आंच पे बढ़िया से सेक लेंगे। ये देखिए नीचे से इनका कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इनको पलट देते हैं। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। जो मैंने इसमें सूजी डाली है ना, उसकी वजह से काफ़ी बढ़िया क्रिस्पनेस टेस्ट आ जाता है इसमें। तो इसी तरह से हम इनको दोनों साइड से एकदम बढ़िया से गोल्डन क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। देखिए बढ़िया से मैंने एकदम गोल्डन क्रिस्पी कर लिया है। देखने से आपको आइडिया लग रहा होगा कि कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं और बहुत ही बढ़िया कलर आया है। तो सारे पकौड़ों को हम इसी तरह से टिश्यू पेपर पर निकालेंगे, जिससे कि एक्स्ट्रा ऑयल भी इनमें से निकल जाएगा। इसी तरह से हम बाकी के बचे हुए पकौड़ों को भी सेक लेंगे। जब भी बारिश का मौसम होता है तो कुछ चटपटा खाने का मन कराता है। तो कभी-कभी ऐसा भी होता है कि घर में बेसन नहीं होता है, बट ऐसा कभी नहीं होता है कि घर में गेहूं का आटा ना हो, क्योंकि ये हर किसी के पास होता है, क्योंकि डेली रोटी बनती है। तो ये पकौड़े भी आप बना सकते हैं। बेसन के पकौड़े भी इसके सामने फैलें, इतने ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पर सारे गर्मा गर्म पकौड़ों को सेक के तैयार कर लिया है। ये लीजिए कितने क्रिस्पी टेस्टी हमारे पकौड़े सर्व करने के लिए तैयार हैं। देखिए बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। देखिए मैंने आप, आपको एक आलू वाला तोड़ के दिखा दिया है। तो देखिए मैं आपको प्याज वाला भी कट करके दिखा देती हूँ। बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी पकौड़े हैं। आप इनको टमाटो सॉस के साथ, चाय के साथ, दूध के साथ, जैसे भी आपको अच्छे लगे ग्रीन चटनी के साथ, वैसे आप इनको गर्मा गर्म एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care friends.